जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस video mein मैं आपको बताने वाला हूं वो बहुत ही आसान है और आप इजीली समझ भी पाएंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है साइंस, यानी अगर इंग्लिश हिंदी में बात करें तो विज्ञान, यानी विज्ञान से रिलेटेड हमारा इस video में टॉपिक है जो कि आप इजीली समझ पाएंगे। और इसके बाद है कमज़ोर भाइयों के लिए, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा। और साथ ही है यहाँ पर लिखा हुआ नोट्स मिलेगा। ओके, तो ये छोटी सी बात है, आप यहाँ पर समझ गए होंगे। और आप समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आप आसानी से देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा श्रोणी अस्थियाँ। जी हाँ, श्रोणी अस्थियाँ। तो इसका जो हमारा परिभाषा है वो आसान है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको लिख दिख क्या रहा होगा कि कमर के पास वाली जो हड्डी होती है, या कह सकते हैं कुल्हा वाला हिस्सा जिसके सहारे पर हम बैठते हैं, तो वो हमारा क्या कहलाता है, श्रोणी अस्थियाँ यहाँ पर कहलाता है। तो कमर के पास वाली हड्डी जिसे हम क्या कहते हैं, श्रोणी अस्थियाँ यहाँ पर कहते हैं। और अस्थियाँ कहीं भी नजर आया तो समझिएगा कि वो क्या है, हड्डी होता है। ओके, तो इजीली आप यहाँ पर समझ गए, ठीक है। तो और हम समझते हैं आगे की बात है। और आगे की हमारा जो बात आ जाता है वो आ जाता है उपास्थि, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं cartilage. अब ये क्या है, तो यहाँ पर आप इजीली देखिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से यार मैंने लिख रखा है कि कंकाल के कुछ अतिरिक्त अंग, जी हाँ, कंकाल जो हमारा होता है उसके कुछ ऐसे भाग होते हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो अस्थियों यानी हड्डियों जैसे कठोर नहीं होते हैं। ओके, और जिन्हें मोड़ा जा सकता है उन्हें हम कहते हैं उपास्थि। तो इसको अगर आप ऐसे समझेंगे तो हमारे बॉडी में बहुत सारे हड्डियाँ होती हैं और कुछ हड्डियाँ ऐसे होते हैं जो कठोर होते हैं और कुछ नरम होते हैं, मुलायम होते हैं। तो यहाँ पर उपास्थि हम किसको कहते हैं, नरम हड्डियों यानी मुलायम हड्डी को हम क्या बोलते हैं, उपास्थि बोलते हैं। तो ये छोटी सी बात आपको यहाँ पर ख्याल रखनी है कि हम cartilage यानी उपास्थि हम किसको कहते हैं, तो हमारा जो नरम हड्डी होता है ना उसको ही हम कहते हैं उपास्थि। तो ये छोटी सी बात आप बहुत ही बारीकी से समझ गए होंगे। ओके, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो कान और यहाँ पर देख सकते हैं नाक। कान और नाक की जो हड्डियाँ होती है वो क्या होती है, मुलायम होती है। तो मुलायम होती है तो वही तो है आपका क्या, उपास्थि यानी cartilage. ओके, तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। और यहाँ पर आगे देखेंगे तो आपको लिखा हुआ पेशी, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं मसल्स, आप यहाँ पर देख पाएंगे। और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा होगा कि शरीर के गति करने के लिए, जी हाँ, शरीर की गति के लिए अस्थियाँ यानी हड्डी की ज़रूरत नहीं होती है। साथ ही इसमें हमारी मांस यानी मांसपेशी, यहाँ पर पेशी हम इसको कह सकते हैं मांस को, उसे भी होना आवश्यक है।
तो ये छोटी सी बात आप समझ गए होंगे कि हमारा जो शरीर होता है, शरीर में केवल और केवल हड्डी ही नहीं रहना चाहिए, उसके साथ ही साथ ना हमें मांस का भी होना आवश्यक है। मांस, नस, ये सब आप समझ सकते हैं, त्वचा इजीली आप ये सब समझते हैं। ओके, और अब हम समझते हैं आगे की बातें। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा धारा रेखीय। अब ये dhara rekhiy आखिर होता क्या है, तो यहाँ पर आप परिभाषा में देखेंगे तो आपको आसानी से दिख रहा होगा कि मछली का सिर, जी हाँ, मछली का जो मुंह होता है, सिर और एवं पूंछ, जी हाँ, यहाँ पर पूंछ है, तो सिर एवं पूंछ के मध्य भाग की तुलना में यहाँ पर क्या है, मध्य भाग यानी बीच वाली भाग है, तो सिर एवं पूंछ के मध्य भाग की तुलना में यानी बीच वाले भाग के अपेक्षा में पतला एवं नुकीला होता है। शरीर की ऐसी आकृति आपको क्या कहलाती है, धारा रेखीय यहाँ पर कहलाती है। ओके, तो आपको धारा रेखीय कैसे याद रखनी है कि मुंह पर क्या होगा, पतला होगा और पीछे भी पतला होगा और बीच में आपको मोटा होगा। तो ऐसे आकृति को हम क्या बोलेंगे, धारा रेखीय यहाँ पर बोलेंगे। ओके, तो ये छोटी सी बात है, आप इजीली यहाँ पर समझ गए होंगे। और अब हम समझते हैं आगे की बातें। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो video को रोकिए और आसानी से इसे लिखिए। और हमारा आ जाता है आगे, और क्या है आप यहाँ पर समझिए। हमारा आगे आ जाता है कि हड्डी टूटने पर प्राथमिक उपचार क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर इस स्थिति में आपको करना क्या है, आप इजीली यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर देखिएगा तो आपको बहुत ही आसानी से नज़र आ रहा होगा कि हड्डी टूटी है या नहीं, इसकी पहचान कीजिए। जी हाँ, किसी को अगर चोट लग जाता है तो उसमें आपको करना क्या है कि उसको जांच करवानी है कि यह टूटा हुआ है कि नहीं, इसको पहचान करवाइए। ओके, और साथ ही आपातकालीन, आपातकालीन यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आपातकालीन नंबर पर यहाँ पर डायल कीजिए और फ़ोन लगाकर वहाँ पर बुलाइए। और साथ ही चोट वाली जगह पर बर्फ से सेकिए। जी हाँ, अगर आपको चोट लग जाता है तो उस अवस्था में आपको करना क्या है, बर्फ से यहाँ पर उस जगह पर सेकना है जहाँ पर चोट लगा हुआ है। और इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो जल्द से जल्द अस्पताल पहुंचाइए, ठीक है। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि अगर चोट वाली जगह पर रक्त स्राव यानी खून बह रहा है तो उसे बांधिए, यानी रोकने का प्रयास कीजिए। और यहाँ पर लिखा हुआ है पट्टी या खपची से यहाँ पर बांधिए, ठीक है, यानी कपड़ा से इसको साथ साथ बांधिए, ठीक है। तो हड्डी अगर आपको टूट जाए तो इसमें आपको ये सब चीज़ें करनी है और क्या नहीं करनी है आप यहाँ पर आगे देखने वाले हैं।
तो आगे आप यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि क्या ना करें। तो अगर आपको हड्डी टूट जाए तो उस स्थिति में क्या नहीं करना है, आप काफ़ी बातों को यहाँ पर ख्याल रखिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको आसानी से दिख रहा होगा कि चोट वाली जगह पर मालिश नहीं कीजिए। अगर आपको चोट लग जाता है तो वहाँ पर मालिश नहीं करवाइए। और साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ है कि चोट वाली जगह या पास वाली संधि, यानी जहाँ पर चोट लगा हुआ है और जहाँ पर ज्वाइंट है वहाँ नहीं हिलाइए। यह सब चीज़ें यहाँ पर करनी है। और साथ ही यहाँ पर घायल को कुछ भी खाने पीने को न दीजिए। देखिए, अगर कोई व्यक्ति घायल है चोट के मारी तो उस स्थिति में आपको वहाँ पर उसे खाना या कुछ पीने के लिए वहाँ पर नहीं देना है। और साथ ही यहाँ पर लिखा हुआ है कि टूटी हड्डी को बलपूर्वक सीधा नहीं कीजिए। जी हाँ, अगर हड्डी टूटा हुआ है तो उसे बल लगाकर उसे सीधा नहीं कीजिए। और साथ ही यहाँ पर लिखा है कि बिना सहारा के टूटी हड्डियों को नहीं हिलाइए। तो ये सब छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको यहाँ पर ख्याल रखना पड़ेगा। ओके, तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो video को रोकिए और आसानी से इसे लिखने का प्रयास कीजिए। ओके, और अब हम समझते हैं ज़रा सा लास्ट और टॉपिक हमारा आ जाता है मानव खोपड़ी। तो आप सबको पता भी होगा कि हमारा जो खोपड़ी होता है वो सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है, क्योंकि खोपड़ी में बहुत सारे ऐसे ऑर्गन होते हैं जो बहुत ही कोमल होते हैं और उसे बाहर आने पर, चोट लगने पर वे ख़त्म हो जाएंगे, तो आपको हो सकता है उस स्थिति में आपको मृत्यु हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दिख क्या रहा होगा कि खोपड़ी अनेक अस्थियों यानी हड्डियों के एक दूसरे से जुड़ने से बनी हुई है। आपको तो पता ही है कि खोपड़ी क्या है, अनेक हड्डियों से यहाँ पर मिलकर बना हुआ है, ठीक है। और साथ ही हमारे शरीर की ये क्या है, अति महत्वपूर्ण अंग है, सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पर ऑर्गन है, महत्वपूर्ण अंग है। और मस्तिष्क को घेर कर यह सुरक्षा करता है। हमारा जो खोपड़ी होता है वो क्या करता है, हमारा जो कपाल होता है उसको घेर कर वो बहुत ही आसानी से उसे सुरक्षित रखता है। तो ये छोटी सी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। अगर आपको video समझ आ गई हो तो यार video को लाइक कर देना और ऐसे ही video देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक और नए दिन और नए video के साथ, तब तक के लिए बने रहें और जुड़े रहें। और ध्यान दीजिए, अगर आपको नोट्स नहीं मिलता है तो इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा लिंक, वहां पर क्लिक कीजिए और लिखने का प्रयास कीजिए। हालांकि वही है जो यहाँ पर है। ओके, तो मिलते हैं एक और नए दिन, तब तक के लिए जुड़े रहना यार और बने रहना।